हरे कृष्णा बच्चों, सुप्रभात। आज हम पढ़ेंगे पाठ नौ, घमंडी हाथी। जानवरों का एक सुंदर वन था, उसमें एक हाथी भी रहता था। एक दिन हाथी नदी के किनारे पानी पीने गया। हाथी को पानी में अपनी परछाई दिखी, दी, दिखाई दी। अपनी परछाई देखकर वह सोचने लगा, अरे मैं तो बहुत बड़ा हूँ, मुझसे बड़ा सुंदरवन में कोई भी जानवर नहीं है, मुझे ही जंगल का राजा होना चाहिए। यह सोचते सोचते हाथी आगे चल दिया। उसे रास्ते में लोमड़ी मिली। हाथी ने लोमड़ी से कहा, मैं जंगल का बड़ा जानवर, मुझे मान जंगल का राजा या फिर मुझसे लड़ ले आजा, जो जीता वह जंगल का राजा। हाथी को देखकर ही लोमड़ी डर गई और बिना लड़े ही हार मानकर बोली, आप ही है जंगल के राजा। हाथी झूमता हुआ आगे चला। चलते चलते उसे एक भालू मिला। हाथी ने भालू से कहा, मैं जंगल का बड़ा जानवर, मुझे मान जंगल का राजा या फिर मुझसे लड़ ले आजा, जो जीता वह जंगल का राजा। भालू भी हाथी से डर गया और हार मानकर बोला, आप ही है जंगल के राजा। हाथी बहुत खुश हुआ और आगे चल दिया। चलते चलते उसे एक शेर मिला। हाथी ने शेर से कहा, मैं जंगल का बड़ा जानवर, मुझे मान जंगल का राजा या फिर मुझसे लड़ ले आजा, वो जो जीता वह जंगल का राजा। शेर को भी अपने बल पर घमंड था। वह हाथी से लड़ने के लिए तैयार हो गया। हाथी ने अपनी सूंड में शेर को लपेटकर उल्टा पटक दिया। शेर ने भी हार मानकर कहा, आप ही जंगल के राजा। अब तो हाथी घमंड से फूला न समाया, मैं सभी जानवरों से जीत गया, अब तो मैं जंगल का राजा बन गया हूँ। यह सोचते सोचते हाथी आगे बढ़ा। रास्ते में उसे एक चींटी मिली। हाथी ने घमंड करते हुए चींटी से भी कहा, मैं जंगल का बड़ा जानवर, मुझे मान जंगल का राजा या फिर मुझसे लड़ ले आजा, जो जीता वह जंगल का राजा। चींटी ने कहा, इतना घमंड ठीक नहीं है, मुझसे जीत कर दिखाओ। हाथी ने सूंड से चींटी को पकड़ना चाहा, लेकिन चींटी जल्दी से हाथी की सूंड के अंदर घुस गई और उसे काटने लगी। हाथी दर्द से तड़पने लगा। उसने चींटी को बाहर निकालने की बहुत कोशिश की, परंतु वह असफल रहा। तब चींटी सूंड के अंदर से ही बोली, हाथी भाई, क्या अब भी तुम खुद को सबसे बड़ा जानवर और जंगल का राजा मानते हो? हाथी बोला, चींटी रानी, मुझे माफ कर दो, मैं हार गया, मैं अब कभी घमंड नहीं करूंगा। चींटी सूंड से बाहर निकल आई। हाथी अपनी गलती पर पछताता हुआ सुंदर वन में चला गया। इस तरह नन्ही सी चींटी ने हाथी के घमंड को चूर चूर कर दिया। शब्दार्थ, परछाई, छाया, प्रतिबिंब, जंगल, वन, हार, पराजय, असफल, कामयाब न होना, फूला न समाना, बहुत खुश होना, घमंड, अहंकार। दिए गए वाक्यों में सही या गलत का निशान लगे। हाथी को अपने ऊपर घमंड हो गया था, सही। भालू हाथी से डरा नहीं बल्कि वह लड़ता रहा, गलत। शेर ने हाथी का घमंड चूर चूर कर दिया, गलत। दिए गए प्रश्नों के उत्तर कुछ शब्दों में लिखिए। हाथी कहाँ रहता था? सुंदर वन में। हाथी को पानी में क्या दिखाई दिया? अपनी परछाई। सबसे पहले हाथी को कौन मिला? लोमड़ी। हाथी का घमंड किसने चूर चूर कर दिया? चींटी ने। दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। हाथी को रास्ते में कौन कौन मिला? उत्तर है, हाथी को रास्ते में लोमड़ी, भालू, शेर और चींटी मिली। अगला प्रश्न, चींटी ने हाथी को कैसे हराया? तो चींटी हाथी की सूंड में घुस गई और उसे काटने लगी। हाथी दर्द से तड़पने लगा। कोशिश करने पर भी वह चींटी को सूंड से बाहर न निकाल पाया। इस तरह हाथी हार मान गया और चींटी बाहर निकल आई। अगला प्रश्न, चींटी ने हाथी को क्या सीख दी? उत्तर है, चींटी ने हाथी को सीख दी कि हमें घमंड नहीं करना चाहिए तथा किसी को छोटा नहीं समझना चाहिए। बच्चों, आपको ये वीडियो ध्यान से देखना है। वार्षिक परीक्षा के सिलेबस में इन्हीं वीडियो में से आपको प्रश्न उत्तर पूछे जाएंगे। धन्यवाद। हरे कृष्णा।